क्या आप इस बात को जानते हैं, अगर किसी इंसान के अंदर बदले की भावना आ जाए तब उसके सामने कोई भी हो, चाहे उसका अपना चहीता क्यों ना हो, उसकी फैमिली में से कोई क्यों ना हो, वो उस इंसान तक को नहीं छोड़ता, वो उसे भी मारने की कोशिश लगातार करता रहता है। और ऐसा अक्सर एक दो बार नहीं बल्कि कई बार देखा जा चुका है। और जब कहीं crime होता है, पुलिस वाले अपनी वहां पर जाकर इन्वेस्टिगेशन करते हैं और वो crime किसी भी तरह से क्यों ना किया गया हो, पुलिस वाले उस crime के एंड तक पहुंच ही जाते हैं, उसे सॉल्व किसी ना किसी तरीके से कर ही लेते हैं और उसे सजा भी दिलवा देते हैं। और ऐसे कई crime देखे गए हैं। कई बार ये लोग crime जाने अनजाने में कर देते हैं और कई बार ये crime पूरी प्लानिंग के साथ किए जाते हैं। और ऐसी ही कुछ story ये आज की है। ये story सच में बहुत ही ज्यादा खौफनाक होने वाली है। आप इस story को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आज आप इस Night Files podcast चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और कमेंट में अपनी राय दीजिएगा और पिक में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज की story को शुरू करते हैं। और ये जो आज की story है ये पुणे से निकल कर आई है। पुणे में एक तहसील है विले, और इसी तहसील में एक गांव बसता है और इसी गांव में एक राजगढ़ फोर्ट है। यहां पर एक शख्स अपने घर जा रहा था। जैसे ही ये किले की उस टेरिटरी से घर जा रहा था तो उसे बहुत गंदी स्मेल आ रही थी। उस शख्स के दिमाग में पता नहीं क्या आया, वो उस स्मेल का पीछा करने लगा और ऐसे ही स्मेल का पीछा करते हुए उसे वहां पर एक डेड बॉडी मिली। उस डेड बॉडी की पहचान वो शख्स एक औरत के रूप में कर चुका था, क्योंकि वहां पर उस लड़की के ज्यादा चेहरा वगैरह नहीं सड़ा था और उसके पहनावे से, जो उसके कपड़े थे उससे भी उसकी पहचान हो चुकी थी कि वो एक लड़की की डेड बॉडी है। वो एकदम घबरा चुका था। उसने तुरंत पुलिस वालों को कॉल किया। लोकल पुलिस वाले तुरंत वहां पर पहुंचे। एक तो गर्मी का जून का महीना था और आपको पता है जून जुलाई के महीने में कितनी ज्यादा गर्मी होती है। ऐसे ही बहुत गर्मी पड़ रही थी। पुलिस वाले वहां पहुंचे, उस लड़की की डेड बॉडी को जब देखा, उस डेड बॉडी के ऊपर इतनी ज्यादा खरोचे मारी गई थी, उसके ऊपर तेज धार से बहुत ही तेज वार किए गए थे और ऐसा लग रहा था जैसे कि इसे जानवरों ने नोचने खरोचने की कोशिश की है और उसे बहुत दूर तक घसीटा गया है। यह सब देखने के बाद पुलिस वालों ने एक एफएसएल टीम को वहां पर बुलाया इन्वेस्टिगेशन करने के लिए और वहीं एक उसी लाश के पास पुलिस वालों को शायद वहां कुछ और भी मिला था और इसी लाश के करीबन 30 मीटर दूरी पर इसका मोबाइल फोन, चप्पल, बैग, ये सारी चीजें उन्हें मिली थी। इन सारी चीजों को इकट्ठा कर लिया गया और ये न्यूज पुलिस वालों ने तुरंत आसपास के पुणे में जितने भी पुलिस स्टेशन थे वहां तक ये न्यूज पहुंचाई कि ऐसे ऐसे एक लड़की की लाश मिली है। और पास ही में एक और पुलिस स्टेशन था, वहां से पुलिस वालों को पता चला कि वहां अभी थोड़े ही दिन पहले एक लड़की की गुमशुदगी होने की रिपोर्ट दर्ज करवाई गई है। पुलिस वालों ने उस लड़की के घर वालों का मोबाइल नंबर निकाला, उन्हें तुरंत कॉल किया, फोन करके कहा कि ऐसे ऐसे हमें राजगढ़ फोर्ट में एक लड़की की डेड बॉडी मिली है, आप यहां पर आइए और इसकी शिनाख्त कीजिए। वो उस लड़की के घर वाले तुरंत एकदम हक्के बक्के हो चुके थे, उन्हें कुछ सूझबूझ नहीं रहा था। वो तुरंत अपने घर से निकले और उस किले पर पहुंचे। वहां पर पुलिस वाले पहले से ही मौजूद थे, उनसे उस लड़की की शिनाख्त करवाई गई। वो घर वाले इस लाश को देखते ही पहचान चुके थे कि ये उन्हीं की लड़की है और जो वहां पर सामान मिला था, फोन, बैग, चप्पल वगैरह, ये सारी चीजें भी उन उसके परिवार वालों ने पहचान ली थी। और इस लड़की का नाम था दर्शना पवार। और ऐसे ही पुलिस वाले यहां दर्शना पवार की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे तो इसी में ही पुलिस वालों को एक चीज और पता चलती है कि मालवाड़ी पुलिस स्टेशन में यहां एक लड़के की और गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है जो कि 15 जून को हुई थी और इस लड़के का नाम है राहुल हंदोरे। अब ये राहुल हंदोरे कौन था, पुलिस वाले इसकी इन्वेस्टिगेशन करने लगे। तो ऐसे ही पूछताछ में पुलिस वालों को पता चला जो ये दर्शना पवार थी और राहुल हंदोरे था, ये दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते थे और ये दोनों उस राजगढ़ फोर्ट पे 12 जून को घूमने के लिए गए थे। ये बात है 12 जून 2023 की। पुलिस वालों को यह पता चला कि ये दोनों 12 जून को घूमने के लिए गए थे और दर्शना ने अपने परिवार वालों को कॉल करके कहा था कि वो राजगढ़ फोर्ट घूमने के लिए जा रही है और इधर राहुल ने भी अपने परिवार वालों को बताया था कि वो ट्रैकिंग पर जा रहा है। दर्शना के घर वाले अपनी बेटी को हालचाल पूछने के लिए 12 जून को दोपहर को कॉल करते हैं, लेकिन वो फोन ही नहीं उठा रही थी। और ऐसे ही उन्होंने कुछ देर बाद दोबारा से दर्शना को अपनी लड़की को कॉल किया तो उसका फोन स्विच ऑफ जा रहा था और उधर जब राहुल के परिवार वाले उसे कॉल कर रहे थे तो उसका फोन भी स्विच ऑफ जा रहा था। अब यहां पर माजरा क्या था कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तो इन दोनों के परिवार वाले पुणे राजगढ़ फोर्ट गए, वहां पर जाकर अपने बेटा बेटी को ढूंढने लगे। एक दो दिन लगातार अपने स्तर पर इन दोनों की तलाश करते रहे, लेकिन इन दोनों के बारे में उन्हें कुछ भी पता नहीं चला। तो ये दोनों पेरेंट्स वहां से वापस अपने घर आ चुके थे। घर आकर 12 जून को तो दर्शना पवार के पेरेंट्स ने मिसिंग कंप्लेंट फाइल कर दी थी और उधर जो राहुल हंदोरे के परिवार वाले थे उन्होंने वेट कर करके 15 जून को अपने बेटे की मिसिंग कंप्लेंट फाइल की थी। ऐसे ही करके ये सब कुछ चल रहा था और पुलिस वालों को अभी तक कुछ भी पता नहीं चला था। और इधर पुलिस वाले लड़के की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देते हैं। यहां 12 से 19 तारीख आ चुकी थी। 19 तारीख को जब दर्शना पवार की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई उसमें यह पता चला जिस तरीके से इस लड़की के ऊपर वार किए गए हैं, उसके सर पर, उसके गले पर, उसके पेट पर इतने नुकीले वार हैं, भारी भरकम चीज से उसे मारा गया है, ये गिरने की वजह से हो ही नहीं सकता, ये कुछ ना कुछ तो और ही लॉजिक है, इसका शायद मर्डर हुआ है। अगर ऐसा कुछ हुआ हो, पुलिस वाले यहां से भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे कि इनका पैर वगैरह फिसल गया होगा, ये तभी नीचे गिरकर इनकी death हो गई होगी। दर्शना किसी भी हालत में यहाँ मिल चुकी थी। लेकिन राहुल राहुल कहाँ था? अगर वो गिरा होगा तो उसे भी छोटी मोटी चोटें आई होगी। पुलिस वाले फोर्ट के आसपास जितने भी हॉस्पिटल्स थे वहां पर जाकर राहुल हंदोरे के बारे में पता करते हैं, लेकिन उन्हें राहुल के बारे में कुछ भी पता नहीं चला। और इधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद अब ये पुलिस वालों को लग रहा था कि यहां दर्शना पवार का मर्डर हुआ है। पुलिस वाले अब इसकी तरीके से इन्वेस्टिगेशन करने लगते हैं, अगर मर्डर हुआ है तो राहुल कहां पर है, इसका मर्डर किसने किया होगा। पुलिस वाले दोबारा से उस जगह पर जाते हैं जहां पर दर्शना पवार की लाश मिली थी। वहां पर जाने के बाद वो चेक करते हैं जहां से ये गिरी होगी या इसे धक्का दिया गया होगा, वहां पर कुछ ना कुछ सबूत और मिलेंगे। जब पुलिस वाले वहां पर गए, ढंग से इन्वेस्टिगेशन की गई तो वहां पर बड़े-बड़े पत्थरों पर खून के धब्बे लगे हुए थे। जब उसका सैंपल उठाया गया, उन्हें लैब में भेजा गया, डीएनए टेस्ट करवाया गया, तब यह खून किसी और का नहीं बल्कि दर्शना पवार का ही था। तो यह साफ क्लियर हो चुका था कि इन पत्थरों से ही दर्शना पवार को बड़ी ही तेजी से मारा गया है। उस पर इतने बड़े-बड़े कट थे जिससे यह साफ पता चल रहा था कि इसे ब्लेड से या किसी कटर से उसे टॉर्चर किया गया है, उसे मारा पीटा गया है। अब जैसे ही पुलिस वालों को यह पता चला कि दर्शना का मर्डर हुआ है, इसके हिसाब से छानबीन करनी है। पुलिस वालों ने पांच-पांच लोगों की पांच टीमें बनाई, यानी कि 25 पुलिस वालों को अब इस केस में लगा दिया था। एक टीम तो दर्शना के परिवार वालों से बातचीत करेगी, उनसे कुछ ना कुछ पता लगाने की कोशिश करेगी, और दूसरी टीम राहुल के परिवार वालों से बात करेगी, तीसरी टीम जितने भी सीसीटीवी कैमराज है उन्हें खंगालेगी, चौथी टीम राहुल को ढूंढने की कोशिश करेगी और पांचवी टीम इन सब का डाटा इकट्ठा करके बड़े ऑफिसर तक पहुंचाएगी। इन पांचों टीमों को अपना अपना काम दे दिया गया था और जो इधर राहुल था उसका भी कुछ अभी तक अता पता नहीं चल रहा था। दर्शना के परिवार वालों से अब यहां पर बात की जानी थी। दर्शना और इसके परिवार वाले महाराष्ट्र के अहमदनगर में एक गांव है, वहां पर रहा करते थे। और ये जो दर्शना पवार थी ये बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से आया करती थी। इसके पिता वहां पर एक शुगर मिल थी, वहां पर ड्राइवर की जॉब किया करते थे, मां हाउस वाइफ थी। और इधर राहुल हंदोरे की बात करें तो ये नासिक में रहा करता था, इसका घर नासिक में था। बहुत लंबे टाइम से ये अहमदनगर में रह रहा था और इसके पिता भी कुछ ज्यादा काम धंधा नहीं करते थे, इसकी मां भी हाउसवाइफ थी। ऐसे ही करके ये बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, अपनी ख्वाहिशों को मारकर जी रहे थे। ऐसे ही जब यहां दर्शना पवार अपने पेरेंट्स को कुछ भी कहती तो उसकी इच्छा सबसे पहले पूरी की जाती। अब राहुल और दर्शना ये दोनों एक साथ बड़े हुए, एक साथ पढ़े लिखे, प्लस टू एक साथ पास की। उसके बाद इन दोनों को लगा कि अब हमें एमपीएससी की तैयारी करनी है, हमें यहां से बाहर जाना पड़ेगा, इसकी कोई अच्छी कोचिंग क्लासेस वगैरह यहां पर है नहीं, हमें पुणे जाना चाहिए। दर्शना अपने पेरेंट्स से बात करती है और दर्शना के पेरेंट्स यहां पर उसे लगातार मना कर रहे थे। क्यों? क्योंकि उन्हें यह लगता था कि दर्शना बाहर कैसे जाएगी, कैसे रहेगी, कहां पर रहेगी, कोई उसके साथ अनहोनी ना हो जाए, इस चीज का डर हर किसी के मां बाप को होता है और वही डर दर्शना के पेरेंट्स को भी हो रहा था। और उधर राहुल भी अपने परिवार वालों को मनाता है, मुझे बाहर जाना है, एग्जाम वगैरह क्रैक करना होगा, मुझे अच्छी जॉब चाहिए, इसके लिए मुझे बाहर जाना ही पड़ेगा। दर्शना के परिवार वाले नाना करते हुए भी मान चुके थे, उसे पुणे भेजने के लिए तैयार हो चुके थे। ऐसे ही दर्शना और राहुल हंदोरे दोनों पुणे गए, वहां पर जाकर अपना एक अलग अलग रूम लिया। रूम लेने के बाद दोनों अब कोचिंग क्लासेस जाने लगे। डेली ये कोचिंग क्लासेस जाते, एक साथ बैठते, पढ़ते लिखते। दर्शना को यह था कि मुझे अपनी अपना बैकग्राउंड सुधारना है, मुझे अपने माता पिता की जिंदगी संवारनी है, मुझे अपना फ्यूचर सेट करना है, मुझे किसी भी तरीके से अपना एग्जाम क्रैक करना है और इसके लिए मुझे ताबड़तोड़ मेहनत करनी पड़ेगी। दर्शना अपनी बुक्स में ही गिरी रहती, सारा सारा दिन गुजर जाता, वो ऐसे ही पढ़ती लिखती रहती। और एक दिन ये आया कि इनका एग्जाम होना था। दर्शना ने एग्जाम दिया, दर्शना अच्छे नंबरों से पास हो गई, नौकरी के ऑफर्स भी उसे आ चुके थे। अब जब वो ये चीज अपने घर में बताती है, उसकी वाहवाही होने लगी, यहां दर्शना का नाम होने लगा था, दर्शना को बहुत से लोग जानने लगे थे। ऐसे ही दर्शना भी बहुत खुश थी। और इधर जो राहुल था, राहुल हंदोरे, राहुल हंदोरे भी एग्जाम देता है, पढ़ता लिखता है, लेकिन वो एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाता, उसके अच्छे मार्क्स नहीं आते, उसकी जॉब नहीं लगती, वो वहीं पर ही रह चुका था। अब ये जो दर्शना और राहुल थे, ये दोनों एक दूसरे से एग्जाम देने से पहले मन में ही प्यार किया करते थे और ये बात इनके दोस्त भी बताते थे कि ऐसे ऐसे ही दोनों प्यार करते थे, एग्जाम के चक्कर में इन्होंने शायद आपस में बातचीत नहीं की। और जब इनका एग्जाम हो गया, दर्शना और राहुल हंदोरे ने आपस में बात की, इन्होंने कहा कि हम घर में बात करेंगे। दर्शना का एग्जाम हुआ, दर्शना घर पर आई। घर पर आने के बाद उसके माता पिता एकदम राजी खुशी कि हमारी बेटी अब गवर्नमेंट जॉब लग चुकी है, उसके ऑफर आ चुका है, ट्रेनिंग वगैरह चलेगी, जॉब लग जाएगी, अब हमारी सिचुएशन, आर्थिक स्थिति जो है वो अच्छी हो जाएगी। परिवार वाले एकदम खुश थे। और ऐसे ही दर्शना ने अपने परिवार वालों को यह कहा कि मैं राहुल हंदोरे से प्यार करती हूं, मैं उससे शादी करना चाहती हूं। और इधर दर्शना के परिवार वाले मना कर चुके थे। क्यों? क्योंकि यहां दर्शना की जॉब लग चुकी थी और जो राहुल हंदोरे था वो पास नहीं हो पाया, उसके अच्छे नंबर नहीं आए, उसके पास नौकरी वगैरह नहीं है, उसने एग्जाम क्रैक नहीं किया, तो उसके साथ शादी नहीं करेंगे। ऐसे ही उसके पेरेंट्स ने मना कर दिया, दर्शना को समझाया बुझाया। दर्शना अपने परिवार वालों की बात समझ चुकी थी। दर्शना अब यहां राहुल से दूर होने लगी और राहुल वहीं पुणे में ही रहकर अपने इस एग्जाम की तैयारी कर रहा था, कोचिंग ले रहा था, प्लस डिलीवरी की जॉब कर रहा था। और जब वो उसे कॉन्टैक्ट वगैरह करने की कोशिश करता तो दर्शना पवार ढंग से उसका जवाब नहीं दे रही थी। ऐसे ही करते हुए ये दोनों आपस में बातचीत करने लगे। और जब राहुल को यह लगने लगा कि भाई अब यहां दर्शना के परिवार वाले दर्शना की शादी करने के लिए एक लड़का देख रहे हैं, रिश्ता देख रहे हैं, तो राहुल तुरंत दर्शना के घर पर आ पहुंचा। उसने कहा कि मैं दर्शना से प्यार करता हूं, मैं शादी करना चाहता हूं। दर्शना के पेरेंट्स ने राहुल को मुंह पर ही मना कर दिया, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, हम तुम्हारी शादी दर्शना से नहीं करवाएंगे। दर्शना के माता पिता ने साफ यह कहा कि हम तुम्हें पसंद करते हैं और तुम हमें बहुत अच्छे लगते हो, लेकिन यह नहीं कि हम अपनी बेटी की शादी तुझसे करवा दें। और वो जो दर्शना पवार थी वो वहीं पर ही चुपचाप खड़ी थी। राहुल सिर्फ उसका मुंह देखता रहा।
दर्शना कुछ भी नहीं बोली, उसने पहले ही कह दिया था जो मेरे पेरेंट्स कहेंगे मैं वही सब करूंगी, इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं कहूंगी। तो बस यहीं पर ही बात खत्म हो चुकी थी। राहुल हंदोरे को यहां अपनी बहुत बेइज्जती महसूस हुई, उसे फील हुआ। अब यहां 9 जून की बात थी। 9 जून को दर्शना पवार वापिस पुणे जाना चाहती थी। क्यों? क्योंकि जिस कोचिंग सेंटर से उसने क्लासेस अटेंड की थी, जहां से उसने एग्जाम दिया था, जहां से उसने स्टडी की थी, वहां के टीचर्स इसे सम्मानित करना चाहते थे। तो दर्शना वहां पर गई, 9 तारीख को वहां पर गई, वहां पर उसके एक फ्रेंड थी, उसके कमरे पर वो रुकी, आराम से रेस्ट वगैरह किया। 10 तारीख आई, 11 तारीख को उसको सम्मानित करना था, 11 तारीख को उसे सम्मान दिया गया, उसे सम्मानित किया गया और राहुल अब दर्शना से मिला। अब पुणे जो वो रह रहा था उसे मिलना तो था ही, उसने कहा अब दर्शना पास हो चुकी है, उसकी जॉब का भी ऑफर आ चुका है, वो जॉब लग जाएगी, वो बहुत ही बढ़िया जिंदगी जीने वाली है, क्यों ना दर्शना अब हम इसी बात पर घूमने के लिए चलें, वो भी राजगढ़ फोर्ट ट्रैकिंग करने चले। दर्शना मान चुकी थी। दर्शना ने कहा ठीक है हम चलते हैं। जाने से पहले उसने अपने पेरेंट को कॉल किया और कहा कि मैं अपने दोस्त के साथ राजगढ़ फोर्ट जा रही हूं घूमने के लिए, आ जाऊंगी थोड़े ही देर में, मैं वापस आ जाऊंगी। और राहुल ने भी अपने घर वालों को यही कहा कि मैं ट्रैकिंग पर जा रहा हूं। वहां पर जाने के बाद यहां राहुल तो पहले से ही बहुत पागल था, बहुत परेशान हो रहा था। उसने कहा था मैं दर्शना को मनाने की कोशिश करूंगा, इसीलिए वो उसे वहां पर लेकर जा रहा था। और ऐसा करने के लिए उसने प्लानिंग की। सबसे पहले कटर जो ब्लेड वगैरह था वो उसने अपने पास रखा, उसे वहां पर बाइक पर लेकर गया। लेकर जाने के बाद उसे वहां पर मनाने लगा कि तुम मुझसे शादी कर लो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं, प्यार तुम भी मुझसे करती हो, तो तुम मुझसे शादी क्यों नहीं कर रही। और जो इधर पुलिस वाले थे वो तो अपनी इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। मैं यहां पर आपको उन दोनों की story बता रहा हूं कि वो दोनों क्या कुछ कर रहे थे और यहां दर्शना का मर्डर कैसे हुआ था। पुलिस वाले इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, सीसीटीवी कैमरास खंगाल रहे थे, उन्हें बाइक पर जाते हुए दर्शना पवार और राहुल हंदोरे आराम से दिख रहे थे। और थोड़ी ही देर बाद यानी कि आधे घंटे के आसपास उसी सीसीटीवी कैमरा में राहुल कैद हो चुका था, लेकिन उसका दर्शना नहीं थी। अब यहां साफ लग रहा था कि यह राहुल का ही किया धरा है, राहुल को पकड़ना बहुत जरूरी है। पुलिस वाले ऐसे ही इन्वेस्टिगेशन करते हुए उसे परिवार वालों से पूछताछ करने लगे। अगर वो इधर उधर घूम रहा है, मिडिल क्लास फैमिली है, उसके पास पैसे वगैरह नहीं होंगे, वहां पढ़ने के लिए भी ये डिलीवरी की जॉब कर रहा था, तो उसके पास पैसे कहां से आ रहे हैं। घर वालों ने बताया पहले तो हम उसे कुछ कैश वगैरह भेज दिया करते थे और कभी-कभी उसके अकाउंट में भी उसके पैसे ट्रांसफर कर दिया करते थे और ऐसे ही वहां पर वो जॉब करता था, उसकी सैलरी भी अकाउंट में आती थी। पुलिस वाले वहां पर गए जहां ये जॉब करता था, उन्होंने बताया जी हां ये अकाउंट है, इस अकाउंट में उसकी सैलरी आती थी। ऐसे ही अकाउंट नंबर लिया, उसकी सारी डिटेल्स निकलवाई। डिटेल्स निकलवाने के बाद पुलिस वालों को यह पता चला कि इसने 14 जून या 15 जून के आसपास दिल्ली से अपने एटीएम से पैसे निकाले हैं। और जबकि पुलिस वालों को यहां राहुल हंदोरे मिल ही नहीं रहा था। पुलिस वालों ने अपने खबरी लगा दिए थे, इनके पास कभी-कभी ये, ये खबर भी आती कि राहुल को यहां देखा गया है, राहुल को आज कोलकाता में देखा गया है, राहुल महाराष्ट्र में ही है, लेकिन पुलिस के पहुंचने से पहले ही वो वहां से गायब हो जाता।
ऐसे ही करते हुए इन्वेस्टिगेशन चल रही थी और उसके बाद पुलिस वाले उसके मोबाइल फोन खंगालने लगते हैं, उसकी सीडीआर निकलवाते हैं, उसकी लोकेशन वगैरह ट्रैक करते हैं। राहुल का फोन बंद जा रहा था और पुलिस वालों ने यह भी पता लगाया कि 12 तारीख को राहुल और दर्शना का फोन एक साथ ही बंद हुआ था और इनकी लोकेशन भी राजगढ़ फोर्ट की ही है। तो यहां कुछ ना कुछ सच में गड़बड़ है। राहुल के फोन के ऑन होने का पुलिस वाले इंतजार कर रहे थे, लेकिन वो फोन ऑन ही नहीं कर रहा था और राहुल यहां इधर उधर भटक रहा था, कभी पैसे कहीं से मारता, कभी कहीं से निकालता, जो भी कुछ था उसका चल रहा था और उसे कहीं फोन करना होता तो वो ट्रैवल करते हुए ही किसी और नंबर से किसी और से फोन लेता और उस उनके नंबर से फोन करता। ये इसका सब कुछ बढ़िया चल रहा था। फिर एक दिन महाराष्ट्र के अंधेरी स्टेशन पर उसे देख लिया गया और वो भी पुलिस के खबरियों ने, पुलिस के खबरियों ने तुरंत पुलिस वालों को बताया कि ऐसे ऐसे राहुल हंदोरे यहां पर है। पुलिस वाले वहां पहुंचे, झपट्टा मारा, उसे तुरंत वहीं पर ही दबोच लिया गया, उसे अरेस्ट कर लिया गया, उससे पूछताछ किया गया, लेकिन वो इधर उधर की बातें कर रहा था, घुमा फिरा रहा था। और फिर पुलिस वालों ने सीसीटीवी कैमरास की फुटेजेस उसके सामने रखी और उसकी लोकेशन सीडीआर जो थी वो उसके सामने रखी और यहां दर्शना पवार की डेड बॉडी की फोटोज उसके सामने रखी। तब वो वहां पर पिघला और उसने कबूल किया, जी हां, दर्शना पवार को उसी ने मारा है। क्यों? क्योंकि उसके घर वाले उसे मना कर चुके थे कि वो शादी नहीं करेंगे। दर्शना जॉब लग गई थी तो क्या हुआ, लेकिन मैं भी कभी ना कभी जॉब लग जाता, स्टडी तो मैं कर ही रहा था, जॉब भी कर रहा था, अपना पूरी परफॉर्मेंस बढ़िया दे रहा था, लेकिन क्यों उन्होंने शादी के लिए हाँ नहीं करी। और इधर दर्शना भी चुप रही, उसके पेरेंट्स ने मेरे मुंह के ऊपर ना कर दिया था, लेकिन दर्शना कुछ भी नहीं बोले। इसीलिए मैं उसे राजगढ़ फोर्ट लेकर गया, वहां पर मैंने उससे पूछा, उसे बहुत मनाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं मानी। तब मुझे गुस्सा आया, मैंने अपना ब्लेड निकाला, कटर निकाला और उसे लगातार बहुत सी चोटें पहुंचाई, कट्स मारे। उसके बाद मैंने एक बार से पत्थर लिया और उसके सर पर दे मारा और ऐसे ही मैंने दर्शना को वहीं पर छोड़ दिया। जब मैं उसे मार रहा था तब उसका फोन बजा, उसके शायद पेरेंट्स का कॉल था। उसके बाद उनका फोन कट हो जाने के बाद मैंने उसका फोन बंद किया, अपना फोन बंद किया। मैंने अपने दोस्त को कहा था कि मेरा दोस्त है, अब मुझे मेरी लड़ाई वगैरह हो चुकी है, मैं महाराष्ट्र छोड़कर जा रहा हूं। ऐसे ही मैं यहां से गायब हो चुका था। तो सिर्फ इसी कारण इसने इतना बड़ा तामझाम रचा दर्शना पवार को, जो अभी जॉब लग चुकी थी, अपना फ्यूचर बढ़िया बढ़िया फ्यूचर के सपने देख रही थी, अपने पेरेंट्स की आर्थिक स्थिति को सुधारना चाहती थी। उसके पेरेंट्स भी बहुत खुश थे कि अब शायद हमें जिंदगी में चैन मिलेगा, लेकिन चैन तो कहां मिलना था, उनकी बेटी ही अब इस दुनिया से जा चुकी थी, उनकी दुनिया ही उजड़ चुकी थी। तो ये थी पूरी कहानी दर्शना पवार और राहुल हंदोरे की। उसको तो जेल में डाल दिया गया है, केस अभी भी कोर्ट में चल रहा है। जो भी इसके बारे में पता चलेगा आप लोगों को कमेंट में पिन कर दूंगा, आपको बता दिया जाएगा, या फिर जो भी story आएगी उसके स्टार्टिंग में बता दिया जाएगा। तो ये थी पूरी कहानी। आप बताइए, आप लोगों ने क्या कभी इस story को सुना है या फिर नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आज आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इंस्टाग्राम आईडी आपकी स्क्रीन पर है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए जल्दी से इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कर लीजिए। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट मिस्टिकल बीइंग को कमेंट पिक में do get shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली इंटरेस्टिंग story के साथ।